हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Samsung Galaxy F13 और Moto G52 5G। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, सैमसंग में ही six point six inch resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको T F T I P S L C display मिलती है। मोटो की है display six point six inch, resolution full H D plus. इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। मोटो में आपको नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश मिलता है, सैमसंग में है सिक्सटी हर्ट्ज़ का। और डिस्प्ले क्वालिटी में मोटो बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। प्रोसेसर की बात की जाए तो सैमसंग का है एक्सिनोस का 850 का, सीपीयू है टू पॉइंट जीरो का हार्ट ऑक्टा कोर और एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जीपीयू है जी बावन का। मोटो का जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का 680 का, सीपीयू है टू पॉइंट फोर का हार्ट ऑक्टा कोर और सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट। और दोनों के ही प्रोसेसर गेमिंग के लिए ठीक ठाक है। और बैक कैमरा की बात की जाए तो दोनों का है ट्रिपल, दोनों का है मेन कैमरा पचास का। फ्रंट कैमरा की बात करते हैं तो सैमसंग का है एट का, मोटो का है सोलह का। कैमरा की क्वालिटी में मोटो बेस्ट है। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो सैमसंग में है छः हज़ार एम एच की, मोटो में है पाँच हज़ार एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए सैमसंग में पंद्रह वाट लेकिन बॉक्स में नहीं मिलता, मोटो में थर्टी थ्री वाट। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाता है। सैमसंग में ट्रिपल सिम नहीं मिलती, सो मिलती है सॉरी, और मोटो में ट्रिपल सिम नहीं मिलती। सैमसंग में रैम में चार जी बी और छः जी बी की, मोटो में ही चार जी बी और छः जी बी की और दोनों की मेमोरी सेम ही चौंसठ जी बी एक सौ अठाईस जी बी की। दोनों में एंड्रॉयड ट्वेल्व है अपने अपने यू आई के साथ में। प्राइस की बात की जाए तो सैमसंग का है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मोटो का है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप मोटो के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है।